नमस्ते मैं गौरुफ कुमार पांडे हाजिर हूँ सोशल मीरिया पर वारल खबरों के शो के साथ इसका नाम है आज क्या है वारल वैया सोशल मीरिया पर आज जो वेक्टी सबसे ज़्यादा वारल है वो है अजय कुमार लल्लू जी हाँ पूर कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष दरसल वो पहुंचे थे राउल गांडी की भारत जोडो यात्रा में और पध्यात्रा में पहुंचने के बाद जोनों ने जोज दिखाया सोशल मीरिया पर उसी की चर्ट है कि आखरकार अजय कुमार लल्लू को हो क्या गया द इस वीडियो को यूपी कॉंग्रेस ट्वीट करके पूर प्रदेश अध्यक्ष्री अजय कुमार लल्लू जी ने अपने अनोखे अंदाज से भारत जोडो यात्रा में शामिल साथियों में जोश भर दिया बिलकोल जोबे इस वीडियो को देख रहा था वो हैरान था कि आकिरकार अजय कुमार लल्लू ऐसे अंदाज में कैसे अब इनके अलावा जो है मैं आपको बता दूं कि कॉंग्रेस की भारत जोडो यात्रा का आज आठवा दिन था आज इस यात्रा में राहूल गांदी ने शुवगिरी मठ में सन्यासियों से मुलाकात भी की आपको बता दे कि कॉंग्रेस पार्टी की यात्रा तमिलनाडू क कि कन्या कुमारी से शुरू हुई थी और 150 दिन में 3570 किलो मेटर का सफर तै करके जम्मू कश्मीर में इसका समापन होगा इसके लावा आपको बताते कि लगातार यात्रा जो है सुबह स्टार्ट होती है और सुबह स्टार्ट होने के साथ ही राहूल गांधी अपने तमाम क लूपी कॉंग्रेस या फिर देश भर में जो कॉंग्रेस के कारे करता है नेता है वो सभी जो है इनकेस वीडियो को इनकेस मूव को जो है काफी प्रुचान करते हैं काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर वारल करते हैं जैसा कि आज अजय कुमार ललू वहाँ पूचकर उन्ह केशो प्रसाद मौरे का जो मामला है वो काफी ज्यादा वारल है जैसा की हाली में समाजवादी पार्टी ने एक ट्वीट कर लिखा केशो प्रसाद मौरे जी आपके जन्पद कोशामबी में जन्म प्रमाण पत्र मृत्यू प्रमाण पत्र या किसी भी प्रमाण पत्र निर अग्सा है हालकि इस वीडियो के बारल होने के बाद तुरंद DPRU सहाप का इस पर ट्वीट आता हूँ वो कहते हैं कि भाईया सम्मंदित कंप्यूटर ऑपरेटर को सेवा समाप्त की प्रक्रिया प्रारंब है इसके अलावा पकाइदा शान तक जो एक लेटर जारी हो जाता है जिसमें कहा जाता है उप्यूक्त विशय में अवगत कराना है कि स्वच भारत मिशन के अंतरगत विगास खंड सिराथु में तैनात डाटा इंट्री ऑपरेटर श्री रविशंकर त्रिपार्टी के संबंद म नाम पर 500 रुपए की धनराशी वसूली से संबंदत वीडियो सोशल नेटवर्क पर वारल हो रहा है जो अत्यंत अपति जनक एवब साशन के मंचा के विपरीथ है उक्तिकरम में 14 सितंबर 2022 को श्री रविशंकर त्रिपार्थी डाटा इंट्री ऑपरेटर की सेवा समाप्त करते हुए आपको वापस किया जाता है तो वया कहीं ना कहीं जो है यह पूरा मामला खता मुझाता यहीं पर और इसे के साथ आज के वाइल खबरों का हिसाब किताब यहीं तक खतम होते हैं बाकी तमाम अपडेट्स के लिए आप पढ़िए यूपीता की वेबसाइट जिस हुए हुए पर्ड़ उपड़ आपड़।